नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। आज Kejriwal को तड़के सवेरे सवेरे दो तीन बड़े बड़े झटके लगे हैं। एक खबर आई सुप्रीम कोर्ट से, जहां Kejriwal का सबसे बड़ा राजदार जो कई सारे राज को छुपाए बैठा हुआ है, उसके बेल पिटिशन को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया और यह कहा इमीडिएटली आप surrender करो। और surrender करने के बाद कई सारे बहानेबाजी ये अभिषेक मनु सिंघवी Aam Aadmi Party के इस नेता के लिए मनाते रहे, लेकिन कोर्ट ने एक नहीं सुनी। दूसरी खबर आ रही है संजय सिंह को लेकर के, और तीसरी खबर ये स्वयं Kejriwal जो पता नहीं दलदल में इस तरीके से फंसता चला जा रहा है कि जिसका इल्म इसको नहीं है, आज फिर इसने ED के समन का निरादर किया, उसकी अवहेलना कर दी और आतिशी मार्लेना वो मीडिया के सामने आकर के पूछ रही है कि ये किस केस में Kejriwal को पकड़ा जा रहा है, बुलाया जा रहा है। ED जिस केस के बारे में बातचीत कर रही है वो फर्जी है और ये जो समन दिया गया है वो illegal है। ये समन illegal है, समन illegal है। आप करते करते आपको बेल पे रहना पड़ा है बाहर, बेल नहीं मिलती तो जेल के अंदर होते, और आप फिर से वही जज बनने की कोशिश कर रहे हैं कि ED जो कार्रवाई कर रही है वो ED नहीं, ये illegal कार्रवाई हो रही है मोदी के कहने के ऊपर। तो पहले Kejriwal के इस राजदार के बारे में बातचीत करते हैं जो money laundering के केस में बुरी तरीके से फंसा हुआ है। 2022 से जेल में था, लेकिन बीच में इसने क्या कलाबाजी दिखाई, क्या एक्टिंग दिखाया, कहा कि मैं तो बीमार हो गया हूं, और जिस तरह की तस्वीरें वगैरह बाहर आई, जज साहब ने मेडिकल जमानत जो है इन्हें दे दिया। लेकिन आज फौरन कहा गया कि आज आप तिहाड़, मतलब आज की रात सत्येंद्र जैन, जिसे Guinness book of world record में शामिल करवाना चाह रहे थे, नोबेल प्राइज दिलवाना चाह रहे थे, भारत रत्न दिलवाना चाह रहे थे Kejriwal, इस सत्येंद्र जैन को आज सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोई समय गवाए बगैर surrender करो और तुम जेल के अंदर तिहाड़ में जाओ। क्या खबर आई? The Supreme Court dismissed former Delhi Minister Satyendra Jain's bail plea and asked him to surrender in connection with a money laundering case. Jain, who was given an interim medical bail on May 26 last year, was arrested in May 2022 for allegedly misusing his position as minister from February 2015 to May 2017 to acquire disproportionate asset worth 1.47 crore. The ED subsequently began a probe into money laundering charges through three companies allegedly linked to him. Advocate Vivek Jain, appearing for the former minister, sought an extension of time to surrender, citing his ill health. The court rejected the request and maintained its order. तो आपने सुना सुप्रीम कोर्ट ने किस केस में और क्यों इसके बेल को रिजेक्ट किया? बेल को रिजेक्ट किया गया है कि यह मनी लॉन्ड्रिंग के केस में सीधे सीधे पकड़ा गया है। और आपको याद होगा, एक बहुत सबसे तेज चैनल जो चलता है उसकी सबसे बड़ी एंकर Kejriwal का इंटरव्यू कर रही थी। देखिए किस तरह से लोग कैसे ये जो प्रचार तंत्र का, ये सरकारी प्रचार जो अखबारों और मीडिया में चलता है, कसूर एंकर का नहीं है, ये माल का कमाल है कि पूछा जाता है कि सत्येंद्र जैन जेल में क्यों है, तो Kejriwal ने उल्टा कहा था भाई सत्येंद्र जैन के ऊपर केस क्या है ये बताओ। वहां अपने भाड़े की भीड़ को लेकर के आया हुआ था, वो पब्लिक से भी पूछ रहा है कि ये कोई बता दे मुझे सत्येंद्र जैन के ऊपर केस क्या है, और सारे लोग चुप हो गए। यही बात सुप्रीम कोर्ट में क्यों नहीं बोलते, हाई कोर्ट में क्यों नहीं बोलते, राउज एवेन्यू कोर्ट में क्यों नहीं बोलते? जज साहब से ये सवाल पूछते होते तब तो समझ में आती बात। तीन कंपनियों के जरिए, इनफैक्ट चार कंपनियां, जिसमें, जिसके जरिए सत्येंद्र जैन घूस के माल को जो है वो उसका बंटाधार कर रहा था। सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में क्या लिखा है? साफ साफ कि इनके ऊपर जो आरोप ED का है वो कि मंत्री रहते हुए, कट्टर ईमानदार हैं ये लोग, कि मंत्री रहते हुए अपने पोजीशन का दुरुपयोग करते हुए इसने डिस्प्रपोर्शनेट एसेट इकट्ठा किए। किसके जरिए?
तो फर्जी कंपनियों के जरिए, शेल कंपनियों के जरिए, और शेल कंपनियों में इसके खानदान और ये सारे लोग इन्वॉल्व हैं उसमें, पूनम जैन, वैभव जैन, अंकुश जैन, इस सारे लोगों के नाम आए हुए। और आप कहते हो कि भाई क्या चार्जेस है, फर्जी तरीके से जेल में डाल दिया गया है, सुप्रीम कोर्ट के जज से ज्यादा अकलमंद हो गया है Kejriwal. और अगर आप इसकी बात में सच्चाई है तो कोर्ट में जाकर के कहो, जेल से बाहर रहने के लिए ड्रामा करना पड़ता है इनको। ये सत्येंद्र जैन इतना बड़ा नौटंकीबाज, इसने कहा कि भाई तबीयत मेरी खराब है, तो तबीयत खराब है, मिनिस्टर है, मीडिया और प्रचार तंत्र के ऊपर पूरा कंट्रोल है, तो जज साहब ने कहा कि भाई ठीक है, मेडिकल लीव ले लो। अब देखिए ये कितना बड़ा शातिर व्यक्ति है, ये हेल्थ मिनिस्टर था और अपनी ही मिनिस्ट्री और दिल्ली सरकार के हॉस्पिटल में खुद को बंद करा लिया। ED के अधिकारी पहुंच गए एक दिन कि भाई कोर्ट से राहत मिली हुई है, बहुत तबीयत खराब का इसने बहाना बनाया है। जब ED के अधिकारी अंदर घुसे तो देख रहा है कि पत्नी वहां बैठी हुई है, ठहाकेबाजी चल रही है, ना ऑक्सीजन चढ़ा हुआ है, ना कोई दवाई चढ़ी हुई है, ना ग्लूकोज चढ़ रहा, वो वहां एंजॉय कर रहा है। और जैसे ही ED के अधिकारियों को इस शातिर मिनिस्टर ने देखा, इसकी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। इधर उधर जो ऑक्सीजन मास्क पूरा रखा हुआ था उठा करके मुंह में ले रहा है। ED वाले बोले भाई क्या कर रहे हो? तो फिर वो कैंसिल हुआ। फिर इसने जो है वो वेट लूज करना शुरू। अच्छा ये मत भूलिए, ये वही शख्स है, एक रेपिस्ट से मसाज करवा रहा था, और ये Kejriwal और उसके चट्टे बट्टे, ये झूठों के सरदार, ये आकर के कह रहे थे बाहर कि बहुत तबीयत खराब है इसकी, उसकी मेडिकल कंडीशन खराब है, उसे फिजियोथेरेपिस्ट से रेफर किया गया है, मसाज नहीं चल रहा है, फिजियोथेरेपी चल रही है। और जब इन्वेस्टिगेशन हुआ तो मालूम चला कि भाई ये फिजियोथेरेपिस्ट नहीं, ये तो रेपिस्ट है, कोई फिजियोथेरेपी का मसला, मसला नहीं है। तो ये सारे लोग इतने झूठ और मक्कार किस्म के लोग हैं, और राजनीति में इस तरह से ये लोग जी बातचीत करते हैं। और फिर कोर्ट के अंदर, सुप्रीम कोर्ट में इनके वकील ने कहा कि हुजूर तबीयत इनकी ठीक नहीं रहती है। अब जज साहब को भी समझ में आ गया, बोले ये सब बकवास बंद करो, अभी immediately surrender, go to Tihar. Kejriwal का बहुत बड़ा राजदार है ये, ये 8-9 महीने तक जेल में रहा, लेकिन फिर भी मंत्री के पद पे बना रहा।
ये मोरालिटी की बात करते हैं। जेल के अंदर रेपिस्ट से मसाज कराने वाला वो जेल मंत्री बना हुआ Kejriwal के अंदर, and they have guts to say कि मैं कट्टर ईमानदार हूं। संजय सिंह का मसला आया है कोर्ट के सामने कि हुजूर हमको शपथ लेना है। एक आरोपी जो मनी लॉन्ड्रिंग के केस के अंदर जेल के अंदर बंद है, Kejriwal ने उसे राज्यसभा में भेज दिया। ये कहते कि भाई हम क्रिमिनल्स, भ्रष्टाचारियों को हम दूर हटाएंगे, राजनीति स्वच्छ राजनीति करेंगे। अब देखिए तो कोर्ट से जज नागपाल ने कहा कि भाई ठीक है, शपथ ले लो, कानून तो रोकता नहीं है आपको, ये तो पॉलिटिकल पार्टी के अपनी मोरालिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस तरह के आरोपी को संसद के अंदर भेजना चाहते हैं या नहीं भेजना चाहते हैं। लेकिन आप देखिए जिस तरह की शर्तें दी गई है वो अपने आप में शर्मनाक है। कोई इज्जतदार व्यक्ति होता वो कहता कि नहीं लूंगा मैं, क्योंकि जज नागपाल ने कहा कि शपथ तो लोगे, मीडिया से बात नहीं करोगे, भाषणबाजी नहीं करोगे, रैली में नहीं जा सकते, और तो और फोन का इस्तेमाल नहीं कर सकते, किसी लोगों से तुम मुलाकात नहीं कर सकते, बातचीत नहीं कर सकते, किसी मीटिंग में शामिल नहीं हो सकते। मतलब जैसे कोई अपराधी को पुलिस कोर्ट में लेकर के आती है, कोर्ट से बाहर लेकर के जाती है, उसी तरीके से यह AamAadmiParty का सांसद यह संसद के अंदर जाएगा, शपथ लेगा, वापस आएगा, जेल के अंदर जाएगा। यही काम करने के लिए आए थे राजनीति में तुम, यही काम करने के लिए आए थे। अरे आंखों में शर्म होती, मना कर दिया होता कि नहीं अभी नहीं, एक बार छूट जाऊंगा, निर्दोष साबित हो जाऊंगा, तब मैं संसद के अंदर पैर रखूंगा। लेकिन ये सारे लोग जो है वो क्या बताया जाए, लोभी, लालची, मक्कार किस्म के लोग हैं ये सब। पब्लिक के साथ इतना बड़ा छल, इतना बड़ा धोखा कि हम राजनीति को साफ सुथरा करने आए हैं, सारी गंदगी फैला करके रख दी और उसी का नतीजा है, गंद फैल गया है तो वो कीचड़ Kejriwal के ऊपर भी आएगा। फिर वही चीज आज Delhi Jal Board के स्कैम में उसे बुलाया गया था, मना कर दिया। क्या कहा? illegal है। क्या खबर आई? Delhi chief minister and AAP supremo Arvind Kejriwal skipped another summons Issued by Enforcement Directorate in connection with a money laundering case linked to alleged irregularity in the Delhi Jal Board, calling it a backup plan to stop Kejriwal from campaigning for the upcoming Lok Sabha election. The Aam Aadmi Party AAP termed these summons illegal and accused the BJP government of using central agencies to target opposition leaders. अरे भाई, तुम क्या कहते हो और उसका क्या मायने है? कभी गहराई से सोचा भी है? तुम्हारे कैंपेन करने से क्या फर्क पड़ जाएगा? कितनी सीटों पे लड़ रहे हो? दिल्ली में तुम्हारी प्रचंड सरकार है कि दिल्ली के मालिक हो तुम। डर के मारे कांग्रेस पार्टी के साथ तुमको करना पड़ता है गठबंधन। क्या अकेले अकेले लड़ेंगे तो हम हरा नहीं पाएंगे, हार जाएंगे। कांग्रेस के साथ तुम गठबंधन में हो, गुजरात में, हरियाणा में और पंजाब में, तो कि तुम्हारी सरकार है। ये कंफ्यूजन है इसको कि पंजाब में हम बहुत सारी सीटें जीतने वाले हैं, वहां तुमने अपना गठबंधन नहीं किया। ED ने पिछली बार जब बुलाया था असेंबली इलेक्शंस के दौरान, यही आर्गुमेंट दिया था तुमने ना कि मोदी नहीं चाहते कि जो स्टेट इलेक्शंस है उसमें केजरीवाल प्रचार करे। भाई तुम्हारे प्रचार करने से क्या हुआ? चारों राज्यों में जो चुनाव हुए, एक भी उम्मीदवार तुम्हारा जमानत बचा पाया? सारे के सारे उम्मीदवारों की जमानत जब्त हो गई, जीत तो छोड़ दीजिए। तो पब्लिक को गुमराह करने के वजह से ऐसा लग रहा है कि कोई बहुत बड़ा नेता पैदा हो गया देश के अंदर। जहां ताकत है, जहां तुम्हारी सरकार है, वहां डर के मारे गठबंधन कर रहे हो। तो ये सारी चीजें हैं। अब ED ने किसको बुलाया है, फजीहत होनी लाजमी है। इस व्यक्ति ने, अकेले इस व्यक्ति ने इंस्टीट्यूशंस का जो मजाक उड़ाया है, ये काम हिंदुस्तान की राजनीति में बड़े से बड़े अनपढ़ लोगों ने भी नहीं किया, बड़े से बड़े भ्रष्टाचारियों ने भी नहीं किया, बड़े से बड़े झूठे भी नहीं किए। इस तरह का नुकसान ये हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी को पहुंचा रहा है। आप देखते रहिए capital tv, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।